Welcome to GK GS with Manish sir. आज 20 January 2023 है और आज के जितने भी महत्वपूर्ण करंट अफेयर होंगे वो हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो का PDF टेलीग्राम पे मिलेगा और टेलीग्राम का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। तो आइए शुरू करते हैं आज का महत्वपूर्ण करंट अफेयर। आज का पहला प्रश्न है, राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल दिवस कब मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल दिवस मनाया जाता है 19 जनवरी को। अब यह राष्ट्रीय आपदा प्रतिक्रिया बल स्थापना है क्या? तो देखो, एनडीआरएफ इसने अपनी 18वां स्थापना दिवस मनाया है और एनडीआरएफ मतलब होता है नेशनल डिजास्टर रिस्पांस फोर्स, जिसका हेडक्वार्टर है नई दिल्ली में और इसकी स्थापना हुई थी 2006 में। और इसके वर्तमान में चेयरमैन कौन है? तो अतुल करवाल इसके चेयरमैन है वर्तमान में साथियों। अब इस महीने में और कौन-कौन से महत्वपूर्ण दिवस मनाए गए? तो डीआरडीओ स्थापना दिवस मनाया गया 1 जनवरी को। साथियों आज का आपका टॉपिक है डीआरडीओ। डीआरडीओ के बारे में आप जो भी जानते हो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। वैश्विक परिवार दिवस मनाया जाता है 1 जनवरी को। विश्व ब्रेल दिवस मनाया जाता है 4 जनवरी को। विश्व युद्ध अनाथ दिवस 6 जनवरी को मनाया जाता है। विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 जनवरी को मनाया जाता है विश्व हिंदी दिवस। और हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? तो 14 सितंबर को हिंदी दिवस मनाया जाता है। राष्ट्रीय मानव तस्करी जागरूकता दिवस 11 जनवरी को मनाया गया। राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को मनाया गया। सशस्त्र बल भूतपूर्व सैनिक दिवस 14 जनवरी को मनाया गया। थल सेना दिवस कब मनाया गया? तो 15 जनवरी को। साथियों प्रथम थल सेना अध्यक्ष कौन थे और वर्तमान में थल सेना अध्यक्ष कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। भारतीय मौसम विज्ञान स्थापना दिवस कब मनाया जाता है? तो यह मनाया जाता है 15 जनवरी को। साथियों मौसम का अध्ययन किसमें होता है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस कब मनाया जाता है? तो 16 जनवरी को मनाया जाता है राष्ट्रीय स्टार्टअप दिवस। अब अगला प्रश्न है आपका, ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला पहला भारतीय केंद्र शासित प्रदेश कौन बना है? तो जम्मू कश्मीर ई गवर्नेंस मोड में शिफ्ट होने वाला पहला केंद्र शासित प्रदेश बना है। अब जम्मू कश्मीर बना है तो जम्मू कश्मीर के उपराज्यपाल कौन है? मनोज सिन्हा। जम्मू कश्मीर में है डाची ग्राम अभ्यारण्य, जम्मू कश्मीर में है किश्तवाड़ राष्ट्रीय उद्यान और तुलबुल परियोजना, यह झेलम नदी पर है। पालक दुल जल विद्युत परियोजना मारूसुदर नदी पर है। किस नदी पर है? तो मारूसुदर नदी पर है। डल झील, बुलर झील, बेरीनाग झील, मानसबल झील, शेषनाग झील, अनंतनाग झील और नागिन झील किस राज्य, किस कहां पर है? तो जम्मू कश्मीर में है। काराकोरम दर्रा, जोजिला दर्रा, पीर पंजाल दर्रा, बनिहाल दर्रा, बुर्जिला दर्रा ये कहां पर है? तो जम्मू कश्मीर में है। साथियों जम्मू कश्मीर पहले तो राज्य था, तो जब यह यूनियन टेरिटरी बना साथियों तो आपको बताना है कमेंट बॉक्स में कि जम्मू कश्मीर के अंतिम राज्यपाल कौन है, और जम्मू कश्मीर जब यूनियन टेरिटरी बना तो इसके प्रथम उपराज्यपाल कौन बने, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न है आपका ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान क्या है? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स 2023 में भारत का स्थान है चौथा। क्या स्थान भारत है? तो चौथे स्थान पर है। अब यह ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स है क्या? तो देखो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स आपका सभी देशों के सैन्य बलों की रेटिंग है। क्या है? तो ग्लोबल फायर पावर इंडेक्स जो आपका है ये प्लेनेट पर सभी देशों के सैन्य बलों की रेटिंग है साथियों। और इसमें अमेरिका जो आपका है सैन्य शक्ति में प्रथम स्थान पर है, दूसरे स्थान पर रूस है, तीसरे स्थान पर चीन है और चौथे स्थान पर अपना देश भारत है साथियों। अब महत्वपूर्ण इंडेक्स के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले 2022 में जो महत्वपूर्ण इंडेक्स है उसको देखेंगे, फिर 23 वाले को देखेंगे। तो विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में फिनलैंड प्रथम है और भारत का स्थान 136 है। वैश्विक शांति सूचकांक 2022 में आइसलैंड प्रथम है और भारत का स्थान 135 है। ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स 2022 में आइसलैंड प्रथम है और भारत का स्थान 135 है। Commitment to reducing inequality index 2022 में नॉर्वे प्रथम है और भारत का स्थान 123 है। ग्लोबल हंगर इंडेक्स 2022 में 107 स्थान पे भारत है और चीन, हंगरी, मोंटेनेग्रो, उज्बेकिस्तान, रूस, सऊदी अरब सहित 17 देश इसमें प्रथम स्थान पर है साथियों। अब आगे है आपका विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में नॉर्वे प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान कितना है? तो 150 है इसमें भारत का स्थान। पर्यावरण प्रदर्शन सूचकांक 2022 में प्रथम स्थान पर नॉर्वे है और भारत का स्थान 180 है। सामूहिक हत्या और उच्च जोखिम सूचकांक 2022 में प्रथम स्थान पर पाकिस्तान है और भारत का स्थान 8 है साथियों। वैश्विक विमानन सुरक्षा रैंकिंग सूचकांक 2022 में प्रथम स्थान पर सिंगापुर है और भारत का स्थान कितना है? तो 48 नंबर पर इसमें भारत है। वैश्विक खाद्य सुरक्षा सूचकांक 2022 में फिनलैंड प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 68 है और हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2023 में जापान प्रथम स्थान पर है और भारत का स्थान 85 है। तो साथियों हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में भी आपका जापान पहले स्थान पर था और भारत का रैंक क्या था हेनल पासपोर्ट इंडेक्स 2022 में? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में कौन सी कंपनी दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी है? तो अमेजन कंपनी दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी बनी है। साथियों अमेजन बनी है तो अमेजन का हेडक्वार्टर कहाँ है और इसकी स्थापना कब हुई? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब महत्वपूर्ण कंपनी है जिसके सीईओ को देखेंगे हम, तो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ है सत्या नडेला, अमेजन के सीईओ है एंडी जेसी, गूगल के सीईओ है सुंदर पिचाई, एप्पल के सीईओ है टिम कुक, फ्लिपकार्ट के सीईओ है कल्याण कृष्णमूर्ति और Facebook के सीईओ कौन है? तो मार्क जुकेनबर्ग है Facebook के सीईओ साथियों। एक फिर से देखते हैं साथियों, तो माइक्रोसॉफ्ट के सीईओ सत्या नडेला है, अमेजन के सीईओ एंडी जेसी है, गूगल के सीईओ सुंदर पिचाई है, एप्पल के सीईओ टिम कुक है, फ्लिपकार्ट के सीईओ कल्याण कृष्णमूर्ति है और Facebook के सीईओ कौन है? तो मार्क जुकेनबर्ग वर्तमान में Facebook के सीईओ है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, हाल ही में विश्व बैंक की रिपोर्ट के अनुसार दक्षिण एशिया का सबसे कमजोर अर्थव्यवस्था वाला देश कौन बना है? तो पाकिस्तान बना है दक्षिण एशिया का सबसे कमजोर अर्थव्यवस्था वाला देश साथियों। साथियों अर्थव्यवस्था तो अर्थशास्त्र जो पुस्तक आपकी आई थी प्राचीन भारत में, इसके लेखक कौन है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और अर्थशास्त्र के पिता कौन है, इसका भी जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। अब साथियों पाकिस्तान प्रथम स्थान पर है इसमें, तो पाकिस्तान की राजधानी है इस्लामाबाद, पाकिस्तान के प्रेसिडेंट है आरिफ अलवी और पाकिस्तान के प्राइम मिनिस्टर है शहबाज शरीफ। अब साथियों वर्ल्ड बैंक की यह रिपोर्ट है, तो वर्ल्ड बैंक का हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन, वर्ल्ड बैंक के प्रेसिडेंट है डेविड मालपास और वर्ल्ड बैंक की स्थापना कब हुई? तो जुलाई 1944 में वर्ल्ड बैंक की स्थापना हुई। साथियों कुछ और भी संस्थान है उसको भी देखते हैं, तो इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड अर्थात आईएमएफ, इसका हेडक्वार्टर है वॉशिंगटन और इसके मैनेजिंग डायरेक्टर है क्रिस्टलिना जॉर्जियोवा और इसकी स्थापना हुई दिसंबर 1945 में। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन जिसका हेडक्वार्टर जनेवा में है और इसकी स्थापना हुई 7 अप्रैल 1948 को तथा इसके डायरेक्टर जनरल है टेड्रोस अधानम। कौन है? Tedros Adhanom World Health Organization के चेयरमैन है साथियों। साथियों संयुक्त राष्ट्र के चेयरमैन कौन है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री जसिंडा अर्डर्न ने अपने पद से इस्तीफा दिया है? तो न्यूजीलैंड के प्रधानमंत्री जसिंडा अर्डर्न ने अपने पद से इस्तीफा दिया है साथियों। अब न्यूजीलैंड, तो न्यूजीलैंड की राजधानी क्या है? वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की करेंसी क्या है? तो न्यूजीलैंड की करेंसी है न्यूजीलैंड डॉलर, न्यूजीलैंड की करेंसी है साथियों। और जब प्रधानमंत्री नए बनेंगे तो उसके बारे में आपको बताऊंगा। अब अगला प्रश्न है आपका, नेटवर्क प्लानिंग ग्रुप की इकतालीसवीं बैठक का आयोजन कहाँ हुआ है? तो इसका आयोजन हुआ है नई दिल्ली में साथियों। कहाँ हुआ है? तो नई दिल्ली में साथियों। अब नई दिल्ली में हुआ है तो देखो, भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, भारतीय मौसम विज्ञान संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, राष्ट्रीय प्रतिरोधक विज्ञान संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, अखिल भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण अर्थात National Highway Authority of India का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और केंद्रीय सड़क अनुसंधान संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, केंद्रीय ट्रैक्टर संस्थान का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है, DRDO Defence Research and Development Organisation का हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसकी स्थापना हुई 1 जनवरी उन्नीस को। इसका मोटो है strength origin is in science. और डीआरडीओ के चेयरमैन कौन है? तो समीर वेंकटपति कामत डीआरडीओ के चेयरमैन है साथियों। और किसान सम्मान सम्मेलन 2022 का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। चौदहवां जनजाति युवा आदान प्रदान कार्यक्रम का आयोजन नई दिल्ली में हुआ। और गंगा उत्सव का उद्घाटन कहाँ हुआ? तो नई दिल्ली में हुआ। साथियों गंगा उत्सव, तो गंगा नदी कहाँ से निकलती है और यह कहाँ जाके गिरती है, इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। केंद्रीय रिजर्व पुलिस बल सीआरपीएफ की स्थापना उन्नीस सौ उनचालीस में हुई थी और इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। राष्ट्रीय क्रेडिट कोर एनसीसी की स्थापना 1948 में हुई थी और इसका भी हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है। भारतीय तिब्बत सीमा पुलिस की स्थापना उन्नीस सौ बासठ में हुई और इसका हेडक्वार्टर कहां पर है? तो नई दिल्ली में है। सीमा सुरक्षा बल बीएसएफ की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ में हुई। राष्ट्रीय सुरक्षा गार्ड एनएसजी की स्थापना उन्नीस सौ चौरासी में हुई। केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल सीआईएसएफ की स्थापना 1969 में हुई और ये सबका मुख्यालय कहां पर है? तो नई दिल्ली में है साथियों। हुमायूं का मकबरा का निर्माण हाजी बेगम ने करवाया था और यह नई दिल्ली में है। सफदरगंज का मकबरा का निर्माण शुजाउद्दौला ने करवाया था और यह नई दिल्ली में है। खिड़की मस्जिद का निर्माण गयासुद्दीन तुगलक ने करवाया। हुमायूं का मकबरा और कुतुब मीनार को उन्नीस सौ तिरानवे में, लाल किला को 2007 में यूनेस्को की विश्व विरासत स्थल की सूची में शामिल किया गया। अब यूनेस्को तो United Nation Educational Scientific and Cultural Organisation इसका फुल फॉर्म होता है और इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? तो फ्रांस की पेरिस में है साथियों। अब अगला प्रश्न है आपका, वनडे इंटरनेशनल क्रिकेट में दोहरा शतक लगाने वाले सबसे युवा बल्लेबाज कौन बने हैं? तो यह बने हैं आपके शुभमन गिल बने हैं। कौन बने हैं? शुभमन गिल। और शुभमन गिल ने न्यूजीलैंड के खिलाफ यह रिकॉर्ड साथियों बनाया है। अब इस यह क्रिकेट है तो क्रिकेट क्रिकेट का सर्वोच्च संस्था है इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल अर्थात आईसीसी, जिसका हेडक्वार्टर है दुबई में। और इसकी स्थापना कब हुई? तो 15 जून 1909 को इसकी स्थापना हुई साथियों आईसीसी की। और इसके चेयरपर्सन कौन है? तो ग्रेग बार्कले इसके चेयरपर्सन है। और इसके डिप्टी चेयरमैन कौन है? तो इमरान ख्वाजा। और सीईओ कौन है? तो जियोफ एलर्डिस है। BCCI board of control for cricket in India, जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। और इसकी स्थापना कब हुई बीसीसीआई की? तो 1928 में बीसीसीआई की स्थापना हुई। अब देखो बीसीसीआई के प्रेसिडेंट कौन है? तो रोजर बिन्नी है। क्रिकेट का जन्म इंग्लैंड में हुआ था। दुनिया का पहला क्रिकेट क्लब जिसका नाम था हैमिल्टन क्रिकेट क्लब, इसकी स्थापना हुई थी 1760 में, जबकि दूसरा था मैरीलिबोन जिसकी स्थापना हुई थी 1787 में। क्रिकेट का पहला टेस्ट मैच 1877 में मेलबर्न में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच हुआ। किसके बीच हुआ? तो ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड के बीच हुआ। पहला एक दिवसीय मैच मेलबर्न में इंग्लैंड और ऑस्ट्रेलिया के बीच 1971 में हुआ। प्रथम वर्ल्ड कप इंग्लैंड में वेस्टइंडीज और ऑस्ट्रेलिया के बीच 1975 में हुआ। Ranji trophy, Irani trophy, Vijay Hazare trophy, Moin ud Daula gold cup, Cooch Behar cup, Duleep trophy, champions trophy, Wills trophy, Asia cup और एसएच कप का संबंध किसके है? तो क्रिकेट से है। साथियों आपको आज बताना है हॉकी में कौन कौन सा ट्रॉफी या कप दिया जाता है, तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों।
उन्नीस सौ तिरासी में इंग्लैंड में आयोजित वर्ल्ड कप भारत और वेस्टइंडीज के बीच हुआ था, जिसमें भारत की जीत हुई थी। यानी कि पहली बार भारत ने वर्ल्ड कप कब जीता? तो 1983 में जीता। और 2011 में भारत, श्रीलंका और बांग्लादेश में संयुक्त रूप से आयोजित हुआ था वर्ल्ड कप, जिसमें भारत ने श्रीलंका को हरा करके दूसरी बार वर्ल्ड कप का खिताब अपने नाम किया साथियों। तो ये था आज का आपका महत्वपूर्ण करंट अफेयर। कल मैंने आपसे पूछा था कि हाल ही में भारत और किस देश के बीच वरुण नौसैनिक नौसैनिक अभ्यास की शुरुआत हुई है, तो भारत और फ्रांस के बीच इसका शुरुआत हुआ है। आज का आपका प्रश्न है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने सुंदरगढ़ के वेद व्यास मंदिर को पुनर्द्वार कराने का फैसला लिया है? तो इसका जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको। और उड़ीसा के राज्यपाल कौन है, पश्चिम बंगाल के राज्यपाल कौन है, बिहार के राज्यपाल कौन है और महाराष्ट्र के राज्यपाल कौन है, तो इसका भी जवाब देना है कमेंट बॉक्स में आपको साथियों। जानकारी अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।